ये स्टोरी एक ऐसे स्टूडेंट की है जिसे अपनी टीचर से प्यार हो जाता है। वो टीचर को पाने के लिए क्या क्या करता है, वो जानेंगे आज की मूवी में। मूवी की शुरुआत में एक टीचर को दिखाया जाता है, जिसका नाम JULI है, जो एक शादीशुदा लेडी है, जिसकी एक छोटी बच्ची भी है। JULI जिस क्लास में पढ़ाती थी, उसी क्लास में एक भूरी आंख वाला लड़का था, जिसका नाम Bhura था। वो शरारती हरकतें करता रहता था। जब JULI पढ़ाती थी तो वो हमेशा उसे घूरता रहता था, जैसे उसे प्यार हो गया हो। JULI भी उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाती है। JULI के भी मन में बहुत कुछ चल रहा था, लेकिन Bhura उसका स्टूडेंट था, उसे कहे तो कैसे कहे। कभी कभी Bhura JULI के इतना पास आ जाता था, JULI से कंट्रोल नहीं होता था, इसलिए JULI उसकी नजरों से बचने के लिए कुछ भी करने को तैयार थी। वो उससे दूरी बनाने की कोशिश करती थी। अगले दिन JULI सभी स्टूडेंट को पेपर बांट रही थी। फिर सभी को पेपर लिखने को कहती है, लेकिन Bhura कुछ भी नहीं लिख रहा था, बस JULI को घूरे जा रहा था। JULI उसे इग्नोर करती है और अपना काम करने लगती है, लेकिन एक बार JULI की नजर भूरे पर पड़ ही जाती है। क्लास खत्म होने के बाद वो अपनी बेटी को स्कूल लेने जाती है। उसकी बेटी उससे बताती है कि स्कूल में आज कुछ भी अच्छा नहीं लगा। JULI अपनी बेटी को कार में बैठाती है, तभी उसे Bhura नजर आता है जो अपने डॉग को घुमा रहा था। JULI थोड़ी देर उसे देखकर वहाँ से चली जाती है। अगले दिन JULI अपने स्टूडेंट से लेक्चर दिलवा रही थी, तभी JULI की नजर दो लड़कियों पर पड़ती है जो मोबाइल फोन में कुछ वीडियो देख रही थी और जोर जोर से हंस रही थी। तभी JULI उनसे मोबाइल बंद करने को बोलती है, लेकिन वो लड़कियां JULI की बात को नहीं सुनती और उनसे उनका मोबाइल मांगने लगती है और कहती है क्लास के बाद तुम्हें अपना मोबाइल मिल जाएगा। एक लड़की मोबाइल देते हुए JULI को चुड़ैल बोलती है, जिसे सुनकर सभी स्टूडेंट हंसने लगते हैं। JULI कहती है कि प्रिंसिपल से उसकी शिकायत करेगी। JULI चाय पी रही थी तो उसकी नजर भूरे पर पड़ती है। उसी लड़की को परेशान कर रहा था जिसने JULI को चुड़ैल कहा था। Bhura उसके बैग को उल्टा करके सारी किताबें गिरा देता है और उसकी साइकिल को उठाकर पटक देता है। कुछ देर बाद JULI एक टीचर से भूरे के बारे में बात करती है। JULI उससे बताती है कि वो भूरे के बारे में क्या सोचती है और Bhura कैसा रिएक्ट करता है। JULI उस टीचर से सलाह लेना चाहती थी, लेकिन टीचर कंफ्यूज हो जाती है और समझ नहीं आता कि वो क्या JULI को बताए। अगली सुबह JULI भूरे से कहती है कि वो उससे कुछ बात करना चाहती है। वो उसे खाली रूम में लेकर जाती है और बैठने को बोलती है और उससे पूछती है कि स्कूल में उसे कैसा लग रहा है, पर Bhura उसकी बातों का जवाब नहीं देता और उल्टा JULI से पूछता है कि वो उससे क्या चाहती है। JULI कहती है कि उसे उसकी फिक्र होती है और ये भी कहती है कि क्लास की लड़की के साथ बुरा बर्ताव नहीं करना चाहिए था। JULI उसके घुटने पर हाथ रखकर कहती है कि उसे कोई मदद चाहिए तो बताए। Bhura उसे देखकर मुस्कुराने लगता है। JULI तुरंत अपना हाथ हटा लेती है। Bhura कहता है कि मुझे नहीं लगता कि तुम मेरी सचमुच मदद करना चाहती हो। JULI कहती है कि उसे उसके भविष्य की चिंता है क्योंकि पिछले टेस्ट में वो फेल हो गया था। JULI की बात सुनकर Bhura हंसने लगता है और कहता है कि फालतू की बात करने के बजाय सच बताओ कि वो उससे क्या चाहती है। JULI कुछ नहीं बोलती और वहां से चली जाती है, लेकिन जाने से पहले JULI कहती है कि वो जो कुछ भी कह रही थी वो उस पर गौर करे।
अगले सीन में दिखाया जाता है कि सभी स्टूडेंट क्लास से बाहर जा रहे हैं। JULI देखती है कि भूरे का बैग ज़मीन पर पड़ा हुआ था। वो इधर उधर देखती है और उसके बैग में से टी शर्ट निकालती है और उसे सूंघने लगती है। उसके बाद टी शर्ट को बैग में रख देती है। तभी दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आती है तो JULI टॉयलेट में चली जाती है और झुककर पानी पीने लगती है। जैसे ही वो पानी पीकर उठती है, Bhura उसके पास खड़ा था और वो नर्वस हो जाती है। Bhura उसके को पकड़ लेता है। JULI उसका हाथ हटा देती है, लेकिन Bhura दोबारा हाथ वहीं रख देता है और उसकी गर्दन पर किस कर देता है। JULI अपना होश खोने लगती है, लेकिन थोड़ी देर बाद JULI होश में आ जाती है और उसे रोक देती है। JULI कहती है कि उन दोनों के बीच में दोबारा ये सब नहीं होना चाहिए और वो धमकी देती है कि इस हरकत की वजह से उसे स्कूल से निकाल दिया जाएगा। JULI कहती है कि वो आगे से इस बात का ख्याल रखे और वहाँ से जाने लगती है। तभी Bhura कहता है कि तुम ये सब करना चाहती हो, लेकिन JULI कहती है कि वो अपने किसी भी स्टूडेंट से प्यार नहीं करना चाहती। अगले दिन स्कूल हॉल में Bhura JULI से कहता है वो क्लास के बाद उससे मिलना चाहता है, लेकिन JULI मिलने से मना कर देती है। बात करते हुए वो दोनों एकांत में चले जाते हैं। JULI कहती है कि उन दोनों के बीच में जो कुछ भी हुआ था उसके लिए वो शर्मिंदा है। वो भूरे से कहती है कि वो उसका ख्याल दिल से निकाल दे और वहाँ से चली जाती है। कार पार्किंग में जाकर देखती है कि उसकी कार का शीशा टूटा हुआ है और उसकी कार पर थोड़ा स्क्रैच भी आया था, लेकिन फिर वो कार में बैठकर अपनी बेटी को लेने चली जाती। JULI घर पर कुछ काम कर रही थी, तभी उसका हस्बैंड उससे पूछता है कि उसकी कार में स्क्रैच कैसे आया है। JULI कहती है कि मैं एक लैंप पोस्ट से टकरा गई थी। उसका हस्बैंड कहता है कि लैंप पोस्ट से टकराने का स्क्रैच ऐसा नहीं होता है। JULI कहती है कि कभी-कभी ऐसा ही हो जाता है। उसका हस्बैंड उसके पास आता है और कहता है कि तुम्हारी चाय ठंडी हो रही है और वहाँ से चला जाता है। अगले दिन JULI क्लास में सभी स्टूडेंट को एक लेटर लिखने को कहती है और बोलती है कि किसी को कोई सवाल पूछना है तो मुझसे पूछ सकता है। तभी Bhura अपना हाथ खड़ा करता है और सवाल करता है कि क्या वो ये जॉब छोड़ना चाहती है क्योंकि इसकी शिकायत लेने के लिए मिनिस्टर के पास गई थी। भूरे की बात सुनकर सभी स्टूडेंट हंसने लगते हैं। JULI कहती है कि हेड मिनिस्टर को वो उसकी शिकायत कर देगी। इस पर Bhura कहता है कि JULI को हेड मिनिस्टर के तलवे चाटना पसंद है। इस बात पर JULI को गुस्सा आता है और वो भूरे का बैग बाहर फेंक देती है और कहती है या तो तुम यहाँ से चले जाओ या तो मैं चली जाऊंगी। तभी एक लड़का बोर्ड की तरफ डस्ट उठाकर फेंकता है जो JULI को हीट करते करते बचा था। ये सब देखकर JULI क्लास से बाहर चली जाती है। अगले दिन JULI अपनी बेटी को पढ़ा रही थी, तभी कोई उसे बार बार कॉल करके परेशान कर रहा था और कॉल पर आवाज भी नहीं आ रही थी। JULI क्लास में जाती है और भूरे को बेंच पर बैठे देखकर वो डर जाती है और JULI वहां के रिसेप्शनिस्ट से कहती है कि मेरी तबीयत खराब है और वह घर चली जाती है। रात को खाना बनाते समय उसका हस्बैंड पूछता है कि आज तुम्हारा दिन कैसा गया। JULI कहती है कि मेरा दिन काफी अच्छा गया, मैंने सभी बच्चों को सही से पढ़ाया। और अगली सुबह JULI अपनी बेटी को स्कूल छोड़ने के बाद वो अपनी जॉब पर नहीं जाती है। वो एक समुद्र के किनारे खड़े होकर सेब खाती है।
थोड़ी देर बाद वो म्यूज़ियम में जाकर पेंटिंग देखने लगती है। अचानक उसकी नज़र भूरे पर पड़ जाती है। उसे देखकर वो घबरा जाती है और वहाँ से निकलने की कोशिश करती है, लेकिन लिफ्ट में Bhura उसे पकड़ लेता है। Bhura कहता है कि वो उसे मिस कर रहा था और वो स्कूल जाना चाहता था। फिर वो उसके <laughs> को छूने की कोशिश करता है। JULI भी अपना कंट्रोल खो बैठती है और उसे किस करने की कोशिश करती है, पर Bhura उसे रोक देता है और अपनी उंगलियों को उसकी बॉडी पर सहलाने लगता है। और उस रात JULI को बार बार सपने आते हैं कि उसकी फैमिली उससे दूर हो गई है। और अगले दिन वो प्रिंसिपल के ऑफ़िस से एग्ज़ाम पेपर चुरा लेती है और चुपके से भूरे की जैकेट में रख देती है। और JULI को दिखाया जाता है कि वो एक ब्रेक रूम में बैठी है। तभी देखती है कि कुछ सिक्योरिटी भूरे को पकड़कर लेकर जा रहे हैं। अब एग्ज़ाम पेपर चुराने के इल्ज़ाम में भूरे को स्कूल से निकाल दिया जाता है। उसके जाने के बाद JULI उसे मिस करने लगती है और उसके साथ बिताए पल को याद करने लगती है। अगले दिन JULI अपनी बेटी को मॉल में घुमाने ले जाती है, जहाँ पर वो अपनी बेटी को कुछ सामान खरीदवाती है, लेकिन थोड़ी देर बाद उसकी बेटी गायब हो जाती है। वो अपनी बेटी को यहाँ वहाँ ढूँढने लगती है, लेकिन उसकी बेटी नहीं मिलती है। फिर वो सिक्योरिटी रूम में कैमरा चेक करवाती है। कैमरे में दिखाते हैं कि उसकी बेटी मॉल से बाहर जा रही है और उसके पीछे Bhura खड़ा है। JULI को भूरे पर शक जाता है, लेकिन तभी JULI के पास एक कॉल आता है कि उसकी बेटी घर पर सेफ़ है। रात को सोते समय JULI को लग रहा था कि उसके दरवाजे पर कोई तो ज़रूर है, लेकिन उसका ये वहम था। वो दरवाज़ा लॉक कर देती है। फिर वो इमेजिन करती है कि वो भूरे के साथ इंटीमेट हो रही है। पूरी रात ऐसे ही बीत जाती है। सुबह JULI का पति उसे हक करता है। कुछ देर बाद JULI कार लेकर भूरे के घर जाती है। भूरे के आने का वेट करती है। Bhura जैसे ही घर से बाहर आता है, वो उसका पीछा करने लगती है। कुछ दूर जाने के बाद सुनसान रास्ता मिलता है और ज़ोर से वो भूरे को अपनी कार से टक्कर मार देती है। इससे पता चलता है कि JULI भूरे से पीछा छुड़वाना चाहती है।